हेलो फ्रेंड्स आज सीखेंगे हम इस कुर्ति को बनाना जो इसके साथ मैंने प्लाजो पहना हुआ है उसका वीडियो अल्रेडी मेरे चैनल पे अपलोड है आपने नहीं देखा है तो प्लीज आप देख लीजिए मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्सन में डाल दूंगी और इस किस कलर में इस कुर्ति को बनाया है वीडियो अच्छी लगे तो जरूर से लाइक किजिएगा चले स्टार्ट करते हैं कविता मेरे चैनल में फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो में सीखेंगे हैं स्टाइलिस डिजाइनर ओपन फ्रेंट से सब्सक्राइबरिक है मेरा साड़े तीन मीटर और मैंने आधा मीटर लिया है अस्तर है और यह मैंने वाइट कलर की लेज ली है वाइट कलर की लेज को हम इसके उपर लगाएंगे इसका वाइट का और ब्रजेट कलर का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होगा यह देखिए अगर हम इसे इस तरह किसे स्लीप स्पे लगाएंगे तो बहुत प्यारा सा इसका लुक आएगा तो हम इसी को लगाके आज एक उर्ती डिजाइन करेंगे तो सबसे पहले हम अपने टॉप पार्ट पे कटिंग करेंगे तो टॉप पार्ट को सबसे पहले आप फोर फोल्ड म यह इसकी open side है और यह इसकी बंद side है यह इसकी length है यह इसकी चोड़ाई है तो सबसे पहले friends हम length का निसान लगाएंगे जैसे हमारे जो top part यह हम किनारी वाला part इसमें से निकालेंगे क्योंकि बहुत मोटा है ठीक है इससे नीचे हम निसान लगाएंगे जैसे 15 इंच का हमारे टॉपार ट्रेडी होगा तो हमने इन निसान लगाए 16 पर आधा इंच मार्जन लेके इसमें और यह हमारा मतलब उपन नीचे दबेगा तो उसके लिए आप 1.5 इंच मार्जन एक्स् निसान लगाएंगे और आपका जो भी ब्रेस्ट साइज है उसको फोर से डिवाइड करके उसमें 2 इंच मार्जन ले लीजे तो यहां पर ब्रेस्ट साइज है 36 चोथा हिस्सा आता है यहां पर हमारा 9 इंच और 9 में हम लगभग 2 इंच मार्जन लेके यहां से हम 11 इंच पर इसके बाद जो भी आपका कमर साइज है 28 इंच में हम लेके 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 लिए लगभग 2 इंच पर और फ्रंट के लिए लेके लिए लेके लिए तो इन दोनों को हम इस तरीके से मिलाएंगे अब उपर वाले पर कटिंग करने हैं क्योंकि पहले हम बैक पार्ट को अलग कर देंगे और इसका जो गला है उसको हम बुक्रम पर ही बनाएंगे अब यहां से हम यह जो एक्स्टर हमारा कपड़ा है इसको भी अलग कर देंगे अब इसमें से हम फ्रंट पार्ट अलग कर देंगे बेल पार्ट अलग करके फ्रंट पार्ट के आर्म पूल की कटिंग कर देंगे और फिर इसी को रखे हम अपने टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे अब देखिए फ्रेंट से मैंने इसको बिछा लिया है अब जितना भी हमारा एक्स्ट्रा निकल रहा है वो हमारा कट जाएगा बस हमें इतना ही कपड़ा चाहिए इसमें से तो यह पूरा हम कट कर लेते हैं तो इसको हम यह हमने फ्रंट पार्ट रखा हुआ है तो इसको हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही कटिंग करेंगे क्योंकि बैक पार्ट हमारा बड़ा है और फ्रंट छोटा है तो आप बैक पार्ट रखके कटिंग करें मैंने गलती से फ्रंट पार्ट रख लिया है तो की प्रॉब्लम नहीं क्योंकि जब हम इन दोनों को आपसमें सिलाई करते हैं, जैसे अब यह हमारा सिलाई तो हम क्या करेंगे? यहां से से अतिय करेंगे तो जितना भी हमारा any actual fabric होता है कमर साइड से आर्मूल साइड से वह सब हमारा निकल जाता है सिर्फ हमारा प्रॉपर जो फिटिंग का पार्ट है यह है अस्तर का तो बस इस चीज का आप ध्यान रखें और रफली बस ऐसे ही इसको कट कर लें तो यह दोनों पार्ट कट हो गए हैं और नीचे हम घेरे में अस्तर का यूज पहले जो एक्स्ट्रा फैबरिक है उसको हम बचाएंगे तो देखे फ्रेंड मैंने कपड़े को दो तैमें बिचा लिया देखिए इसके दो फोल्ड है अब हम क्या करेंगे फ्रेंड जैसे इसमें चार कॉने है चार कॉनों में से आप कोई भी कॉना पकड़के इसे यहां स इसको अच्छे से मिला देँगे अब फिर अपनी लैंथ और कमर का निसान लगाएंगे अब यहां से देखिए फ्रेंड्स हम अपनी कमर के लिए निसान लगाएंगे यहां पर आपका जो भी कमर सायज है उसमें आप 1 इंच एक्स्रा मारजड लेके जैसे कमर WHP इसमें रखेंगे तो आपको अपनी हिसाब से ज्यादा मार्जन रखना है तो आप 1.5 इंच रखेंगे कभी भी आप इसे लूज टाइक कर सकते हों तो यहां से मैं रखूंगे इसे 9 इंच का पूरा इस तरीके से यहां से और यहां से मैं 9 इंच पे निसान लगाऊंगी और इसको हम जैसे नाप रहे हैं तो यह 13 इंच आ रहा है हमारा अब यहां से हम एक सरकल बना लेंगे गोल गोल सरकल बनाके और हम इन सबी लाइनों को एक दूसरे से मिलाएंगे यह देखिए और फिर उसके बाद हम अपनी लेंट का निसान लगाएंगे तो यहां से देखिए अब आपको देखने हैं अपनी कुर्ती की लंबाई कितनी रखनी है जैसे हमारा 15 इंच का टॉप पार्ट है तो 15 इंच माइनस कर दीजे मतलब इंच टेप को ऊपन निकाल के रखिया 15 इंच इसमें जोड़के अब आप देखिए कि आपको अपनी कुर्ती की लेंथ कितनी देखिर चालिस रखनी है बयालेश चावालेश इनपनी करत लेंफ टूमदी शिसमें जो आपनी कुर्ती लेंथ रखंगे स्टसाएं जो अपनी कुर्ती की लेंथ क्कुर्ँ tra Pay नचरीम के लखनी हैूं कि हमने मोडने के लिए भी इसी के अंदर इंक्लूर कर रखा है आप चाहे तो वहां पर पी को भी करा सकती है तो बस हम ऐसे ही एक के डायरेक्शन में निसान लगाते हुए जाएंगे देखिए अभी देखिए फ्रेंड्स हम सभी निसानों को एक दूसरे से मिलाएंगे अभी जो लगाएं हमने इनको हम एक दूसरे से मिला देंगे अभी यहां से इसको कटिंग कर देंगे उसी लाइन के उपर अब यहां से इसको कट करेंगे ॐ अब यह कट करके लेकर जाएंगे त्वे किस पंपर केनारी आये हुई है तो हमारे पास हो जाएंगे दो पार्ट की यह दो गया है इस व्हाले फार्ट हुए है एक दम बरावर करके आई हमारे अब क्या करेंगे कि जो बीच का पार्ट है उसको में किर कर लेंगे ज Pan ale administrative से से कर लेंगे किस कुप AF कर उख फृपर करेंगे और इसे प्रेण टरेंगे कि यहां से सेसे से कटिंग करना है Das you can make this formal शेsalा कांदी है है कि आपको वालए साथ चूरा करनेया है यहां से कटींग क境नीग है यह अजो सीरी साइडल में शेमारा न वाले से निकल जाएंगी इसमें से बड़ी नहीं निकल रही है तो इस फैब्रिक को नहीं और यूज कर लेंगी तो मैं नहीं जो बचा हुआ फैब्रिक था घेरे में से उसी में से अपनी बाजो निकाल रही हूं तो बाजो की तयार रहेगी 20 इंच उसमें हम लगपक मोड़ने के लिए लेके 22 इंच पे निसान लगाएंगे इस तरीके से और एक्स्टा फैब्रिक को हम इसमें से कट कर देंगे जो हमारा बचेगा कि अब ही हम यहां से अपनी उसका चौडाई का और लेंध का मैं आपको बता ही दिया है इसको पहले बरावर कर देंगे तो यहां से देखे चौडाई में रखेंगे हम इसे 9 इंच और खुली साइड से रखेंगे 3 इंच और इस तरीके से हम इसकी गोलाई कर देंगे और जितनी वे आपकी fitting है जिसे हम हमारी fitting है साड़े छह है तो हम साथ इंच पर ऐसे लेके और बस इसको इसी ताइके से cutting कर देंगे अब देखिए friends मैंने यह अस्तर ले लिया है अस्तर को हम सिर्फ अस्तर लिया है हमने हम अस्तर को टू फोल्ड करके रखेंगे यानि दो तेहमे और यहां से हम निसान लगाएंगे गले के लिए तो गले की जो चोड़ाई होगी वो हम इसमें तीन इंच रखेंगे और जो हम इसमें सेब देने जा रहे हैं उसी टाइप का ये हमारा गला बनता है नीचे से भी हम इसकी चोड़ाई तीन इंच रखेंगे और उपर से भी तीन इंच रखेंगे अब यहां से देखिए मैं आपको बताती हूं थोड़ा सा कि यहां से आप इस तरीके से एक पहले इस 5 इंच तक एक सीधी लाइन हमारी रहेगी और फिर 5 इंच से लेके 4 इंच तक इसको इसे साइड मेंसे गुमा देंगे देखिए यह गला हमारा इसी टाइप और जो मेन फैबरिक है उसको सीधा रखा है नीचे की साइड बस उसी निसान के उपर आपको सिलाई लगाने बिना बुक्रम के भी बहुत अच्छा बन जाता है इसमें बुक्रम पेपर पेश्टिंग के जौरत नहीं पड़ती है अब बस इसको हम ऐसे नीचे की साइड से पलट देंगे उल्टी साइड को उल्टी साइड को पलटने के बाद इस पर अच्छे से पहले में प्रेस इसको बिठा लूँगी तो मैंने इस पर प्रेस कर ली है अभी आप इसमें लेस वगेरा कुछ भी लगा सकते हो यहां से थोड़ा सा आपको दिखाई नहीं देगा मैं आगे से आपको समझा दूँगी मैंने क्या तो यहां से देखिए मैंने चारो तरफ को इसमें सिलाईयां लगा ली है मतलब अस्तर को और में फैबरिक को अच्छे से मैंने रख लिया है और सिलने के बाद आपको जो आपका बैक पार्ट है उसको भी ऐसे ही सिलना है हम इसमें आदा आदा इंच की प्लेट डाल देंगे और यह प्लेट मुझे दोनों साइड को डालनी है बैक में भी ऐसी डालनी है और फ्रंट में भी मतलब दोनों पार्ट में सेम सेम डालनी है तो यह फ्रंट पार्ट हो गया रैडी अभी हम जो अपना अस्तर में फैबरि से जैसे मैंने कटिंग किया था ऐसी दोनों पलों को सामने से मैंने सिल लिया है यह देखिए यह दोनों सिल गई हमारे आपस में अभी बस इसको जैसे मैं आपको रखके दिखा रही हूँ ऐसे ही हम यहां से सिलाई लगा लेगा अगर बाइब सांस कोई पार्ट बड़ा के बराबर कर लीजे ऐसे हमें इसलिए इसको लगाते हुए लाना है मैं आपको इसका बैक पार्ट भी दिखाती है उसको भी मैंने रैडी कर लिया है बैक पार्ट में हमने च्छैंच का गला लिया है तीन चोड़ाई च्छैंच लंबाई और इसमें कट नहीं था तो इसलि मैं इसको पूरा सिलाई कर दूंगी देखिए दियान रखें जो सेंटर में मैंने एक निसान लगा रखा है चौक से आपको भी ऐसे ही निसान लगाना है ताकि आप सेंटर से इसको बिल्कुल अपनी जो दोनों पार्ट है उनको अच्छे से जोड़ें अगर बाईचान सिधर हमारी गले की सेप आई उसी के अकॉर्डिंग हमें इसे लगाते हुए लाना है और नीचे की साइड जैसे उपर की साइड से हमने घुमाया और जो मैंने सेंटर में निसान लगा रखा है वहां से उस सिलिट तक नीचे लेके आना है ध्यान रखें जो हमारा निसान है से उस से मैंने इस साइड लगाई है अब यहां से भी ऐसे ही बिल्कुल वैसे ही कर्व देना जैसे हमने इस साइड दिया था और यहां से भी हम दूसरी सिलिट की तरफ लेके आएंगे लेस को और बैक पार्ट में हमें कुछ नहीं करना है उसमें लेस वगरे नहीं लगाने को नीचे से बॉटम से मोड लेंगे और नीचे देखिए हम इसमें या तो मोड लेंगे या फिर पीको कर लेंगे लेस यह हमारी स्लीप्स हैं पहले मैंने सोल्डर जोड लिया है स्लीप्स के मैंने बॉटम पे दो लाइने लगाई हैं लेस की सिंपली जैसे हम बाजू आपने मेरे चेनल की आप लूड़ है जो कि मैंने मेरे बेडेस की हैं यह इंदिक चैनल से सीख सकते हूए सबस्क्राइय के अब 利 mixer नीचे आप में इस फिटिंग करते हो नहीं हो तो आप छीन कीड़ीन … ज्यादा नीचा ना रहे बस अब फिटिंग से लेके ये दोनों साइड मेरी बिल्कुल कमर वाली एक दम मिलके आई हैं अब सेम नीचे बॉटम तक लेके आएंगे इनको और बॉटम तक लाके फिर हम दूसरी साइड से फिटिंग कर देंगे बॉटम वाले हिससे भी हमारे द देखी फाइनल लुक है जो मैंने प्लाजो पहना हुआ है इसका वीडियो मेरे चैनल पर पहले से ही अपलोड है यह मैंने नैट से बनाया था यह हमारा कड़ाई वाला नैट है यह प्लाजो का लिंक में नीचे डिस्क्रिप्सर में डाल दूंगे आप वहां जाके सीख लि परत नहीं पड़ती है अगर इसमें सेम कलर का प्लाजो होता मतलों जैसे पिंक की तो बिल्कुल भी कुछ पता ही नहीं लगता है वाइट कलर का